हलो एप्रिवान और आज मैं आप लोग के सामने लेकर आई हूं छोटे बच्ची के उपर कैसे मेकप करना है हमको गर्बा मेकप लूप तो फेस्टिवल सीजन है तो बच्चे भी जित करते हैं कि हमें भी तयार होना है और बच्चों का हिस तहवार है तो उनका तयार होना तो में देखिए बच्चों की चीजने लगाँगी तो मैंने सबसे उसके मांसरीय के लिए मैंने उसी के बेभी करीम लिए है है मालिया की बेबी क्रीम है तो मैं वही पहले मॉश्चराइजर के लिए यूज किया है और फिर उसके बाद मैंने फैरन लवली लगाया है और उसको मैं टैप टैप मिशन में ही लगाऊंगी अच्छे एक प्लैंट कर लूंगी कि ताकि यू जो फैरन लवली है ऐसा ना कहीं सुखा सुखा क्या है अगर रगड़ते हैं तो वह सुखा सुखा सा हो जाता है तो हमको रगड़ना नहीं है और बच्चों को भी मज़ा आता है कि मिकब करना है अस तो मज़ा आ गया तो यह मैंने बेबी पॉड़र लिया है हिमालिया का हमालिया का बेबी पॉडर है तो वही उस को लगाऊंगी यहां पर कोई कॉम्पैक्ट पाउडर का यूज नहीं कुरूंगी में ताकि उसकी स्किन पर कोई नुक्सान ना हो। तो मैंने यहां पर आईशैडो की लिए है और फो तो थोड़ा सा कलर्फुल पर ना चीव बच्छों को कलर्फुल तो अच्छा लगता ही है। तो जो भी हम प्रोड़क्ट लें बच्चों को स्कीन पर नुक्षान ना हो तो यह चीज जरूर देख लीना तो मेरा यह प्रोड़क्ट बहुत बढ़िया है तो इससे मेरी बटियो कोई नुच्छान नहीं होगा नुक्षान भी तो इसलिए मैं इसको लगाऊंगी दो शेट लगाऊंगी मैंने एक पिंक कलर लिया है टार्क पिंक है और फिर मैं गूल्डन कलर लगाऊंगी अब इस देखिए कितना बढ़िया से करवा रही है इसको भी मज़ा आ रहा है इसको करवाने में बहुत खुश है कि आज तो मेक अप करनी को मिल गया मुमिक खुद मेक अप मुप्राइब चुल आई शाड़ो लगाने के बाद में काजल लगा दूंगी इसको और फिर मैंने यहां मस्कारा लगाया है और इसके बाद में आई लेनर लगा दूंगी आई लाइनर में थोड़ा सा विंग लाइनर बनाऊंगी इसकी बच्चों की आखों पर अच्छा भी लगता है और यहां पर मैं ब्लेश लगा रही हूं तो उसको बहुत मज़ा रहा है कि मेरे काल लाल हो जाएंगे ममी रेड हो जाएंगे अच्छा लगेगा तो मैंने का हा तो बहुत खोश हो रही है उसको लगवाने बहुत मज़ा रहा था और फिर मैं इसको लिपस्टिक लगा दूंगे और इसके बाद इसके पाल मैं जुड़ा बना दूंगे उसके बालों का तो उसका मीकप लुक भी कंप्लीट हो जाएगा तो बताएगा फ्रेंड्स कैसा रहा मेरा यह मैंने जो मीकप किया है अपनी बीटी पर यह कैसी लग बताना जरूर मुझे वही आज तो बहुत खोश है कि इसको मेकप करने को मिला है आज ममी ने इसका मेकप खुद किया है वो भी ना डार्क मेकप तो कभी करती नहीं है आज आप लोगों के सामने में अपनी वीडियो को यह देखी कि तैयार होगी कैसी लग रही है बताना ज किजिए ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो को नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाए तो बस आज के लिए इतना ही बाई बाई फ्रेंड्स